नमस्कार दोस्तों, study Bharat यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मेरा नाम है अमन वोहरा। तो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे UGC NET paper one का पाठ उनचास, यानी कि पार्ट फोर्टी नाइन। ये बिल्कुल नया विषय है जिसका नाम है विकल्प आधारित क्रेडिट प्रणाली, जिसे इंग्लिश में कहते हैं choice based based credit system. तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है, इसको अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो फ्रेंड्स, आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके ऊपर आपको डेली का वीडियो लिंक मिलेगा, तो आपको वीडियो ढूंढना नहीं पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, आप डेली बस टेलीग्राम पे ऊपर जो वीडियो लिंक है उसको फॉलो कीजिए। अगर आपको पेपर वन का स्टडी मटेरियल चाहिए, इसकी कॉस्ट है बारह सौ रुपये। तो ये आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में मिलेगा। तो ये आपको कंप्लीट और अपडेटेड सिलेबस मिलेगा। इसके बाद आपको कोई भी बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। UGC NET paper one का स्टडी मटेरियल जो है वो पीडीएफ में भी अवेलेबल है, जिसकी कॉस्ट है फोर नाइन्टी फाइव रुपीज़। ये फुल कोर्स है। अगर आपको विदाउट मैथ और रीजनिंग चाहिए, इसकी कॉस्ट है थ्री फिफ्टी रुपीज़। ये भी हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। तो अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं, इसकी कॉस्ट है दो सौ रुपये। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको डेली लिंक तो देंगे, साथ में पीडीएफ देंगे। अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे हमारा तो वो बिल्कुल फ्री है, उसमें आपको अकेला वीडियो लिंक मिलेगा। अगर आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं तो इसकी ज्वाइनिंग फ़ीस है टू हंड्रेड। तो इसमें आपको वीडियो लिंक भी मिलेगा, साथ में उसका पीडीएफ भी मिलेगा। आपको अपनी सारी जानकारी, पूरा अपना पूरा एड्रेस हमें इस नंबर के ऊपर सेंड करना है। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं, तो आप हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। बाकी की जानकारी आपको यहाँ पे दे दी जाएगी। तो चलिए फ्रेंड, नमस्कार दोस्तों, आज हम शुरू करेंगे उच्च शिक्षा में विकल्प आधारित क्रेडिट प्रणाली में मूल्यांकन, यानी कि choice based credit system, C B C S system. तो फ्रेंड्स, ये अभी नया जुड़ा है टीचिंग एप्टीट्यूड में, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आइए देखते हैं क्या है ये। तो फ्रेंड देखिए, चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम, नाम से पता चलता है कि चॉइस बेस्ड, चॉइस किसकी है यहाँ पे, स्टूडेंट की। तो देखिए, पहले क्या होता था कि जो पहले जो कोर्सेज होते थे वो पहले टीचर सेंट्रिक होते थे, ठीक है, इनकी शिक्षक केंद्रित होते थे। तो अब क्या है, वो अब छात्र केंद्रित बन चुके हैं, यानी कि वो स्टूडेंट सेंट्रिक हो चुके हैं। पहले क्या होता था कि जब कोई कोर्स करवाया जाता था हमें, तो हमें कोर्स के हिसाब से चलना पड़ता था। अगर हमें कोई चीज़ मुश्किल लगती है तो उसको करना ही पड़ता था। तो अब वो थोड़ा क्राइटेरिया चेंज हो चुका है। उसमें क्या है कि अगर हमें कोई चीज़ मुश्किल लगती है तो हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, तो अब हम वो उसको बदल के कुछ नया सब्जेक्ट सब्जेक्ट रख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि आपने कोई कोर्स कर रहे हो तो आपको जो मुश्किल सब्जेक्ट लग, लग, लग रहा है तो आप उसको हटा के उसकी जगह पे कोई और सब्जेक्ट जो है चुन सकते हो। जैसे वो आप प्लस टू के बाद जो प्लस थ्री वाला सिस्टम है, जैसे आपने कॉलेज में बीए वगैरह में या ग्रेजुएशन में आपने किसी में उसमें आपने कुछ करना है, यानी कि आपने ग्रेजुएशन जिसमें करनी है तो आपको चॉइस मिल जाएगी।
तो आप अपने हिसाब से आपको जो सब्जेक्ट इजी लगते हैं, जैसे मान के चलिए आपने बीए करनी है तो आपको जो जो सब्जेक्ट मुश्किल लग रहा है आप उसको छोड़ दीजिए, जो इजी लग रहा है आप उसको कर लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो वो किसमें पॉसिबल है? Choice based credit system में। उदाहरण के तौर पर समझते हैं, देखिए अगर आप जैसे एक रेस्टोरेंट में गए, वहाँ पे आपने जो मेनू कार्ड में से जो जो चीज़ें मंगवाई हैं अपने हिसाब से, तो वहाँ पे आपको कोई बाउंडेशन नहीं होती कि नहीं आपको यही चीज़ मंगवानी है। आप मेनू कार्ड में से खुद चीज़ सेलेक्ट करते हो ना कि आपको क्या खाना है क्या नहीं, तो आपका बिल उस हिसाब से आता है। तो यही बात है, बस जो आप कोर्स सेलेक्ट करने जा रहे हो आपको उस हिसाब से अपने लिए जो मर्जी सब्जेक्ट जो है चुन लो। देखिए इसको शुरू करते हैं। Choice based credit system एक शिक्षण मंच प्रदान करता है जिसमें छात्र या ज्ञान प्राप्त करने वाले को वैकल्पिक, मुख्य और सॉफ्ट स्किल पाठ्यक्रमों की सूची से अपना कोर्स चुनने की सुविधा मिलती है। अब देखिए यहाँ पे बात आई है वैकल्पिक, मुख्य और सॉफ्ट स्किल। मुख्य विषय क्या है? यानी कि जो आपने कोर्स करना है वो होता है मुख्य, यानी कि जो आपने कोर्स जो ज्वाइन किया है, जो आपने यानी कि प्लस थ्री सिस्टम है, बीए है, बी कॉम है, बी एस सी कुछ भी है, तो हो गया मुख्य, यानी कि जो आपको चीज़ करनी ही पड़ेगी वो तो आप कर ही रहे हो। साथ में वैकल्पिक विषय, यानी कि आप अपनी मर्जी से उस कोर्स के लिए कौन सा सब्जेक्ट चुन रहे हो जो आपको आसान लग रहा है, वो होता है वैकल्पिक। यानी कि जो आपको मुश्किल चीज़ लग रही है आप उसको हटा के आसान रख सकते हो। सॉफ्ट स्किल पाठ्यक्रम वही जो आपको ईजी चीज़ें लग रही हैं आप साथ साथ में वो भी कर रहे हो। तो पाठ्यक्रम प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए छात्रों को आवश्यक क्रेडिट पूरा करना होता है, यानी कि जो आपने जिस कोर्स में आपने एडमिशन लिया है अगर आपको उसका सर्टिफिकेट चाहिए तो आपको इसके लिए जो आवश्यक क्रेडिट है, यानी कि जो गवर्नमेंट का क्राइटेरिया है उसको पूरा करना पड़ेगा। cbcs system एक क्रेडिट प्रणाली का अनुसरण करता है जो छात्रों को दिए जाने वाले पाठ्यक्रम घटकों से जुड़ी होती है। यानी कि जो cbcs system है क्या है, ये क्रेडिट प्रणाली है, ठीक है, जिसमें क्या होता है कि छात्रों को जो दिया जाने वाला जो पाठ्यक्रम है, यानी कि जो छात्रों को सिलेबस दिया जाता है उससे जुड़ा हुआ है। यानी कि सी बी सी एस क्या है, जो छात्रों को सिलेबस प्रदान किया जाता है, यानी कि जो छात्र जब किसी कोर्स को चुनते हैं, जब उनको सिलेबस दिखाया जाता है कि ये उनका सिलेबस है, तो ये उनके पाठ्यक्रम से जुड़ा हुआ है सी बी सी एस, कि उनको उसमें चॉइस दी जाए। यानी कि जो कोर्स तय हो चुका है कि ये कोर्स करना ही पड़ेगा, पर पहले वो करना ही पड़ता था, चाहे मुश्किल हो चाहे आसान हो। अब क्या उसमें सी बी सी एस लगा दिया है, यानी कि उसमें वो चॉइस हुआ कर सकते हैं। उच्च शिक्षा के लिए एक क्रेडिट प्रणाली छात्र के प्रदर्शन, परिणाम, उद्यमिता, कौशल, संपर्क घंटे, नवाचार और रचनात्मकता, प्रतिभा आदि जैसे विभिन्न मापदंडों को मापती है। यानी कि ये क्या है, ये उच्च शिक्षा के लिए एक क्रेडिट प्रणाली है जो छात्रों के प्रदर्शन, छात्रों का जो परिणाम है, जो कौशल है, जो नवाचार है, जो रचनात्मकता है, ये ऐसी प्रतिभा जो मापदंड करती है। यानी कि छात्र का प्रदर्शन कैसा रहा है, उनमें प्रतिभा कैसी है, ये जो मापदंड है, ठीक है, ये उच्च शिक्षा के लिए किए जाते हैं। किसके लिए किए जाते हैं? सी बी सी एस के लिए। देखिए फ्रेंड्स, ऐसा है कि जैसे जिस चीज़ में छात्रों को ईजी लगे वो छात्रों को उस चीज़ में, जैसे मान के चलिए कि हायर एजुकेशन के लिए अगर आ, किसी को कोई सब्जेक्ट या कोई कोर्स करना है, अगर उसको उसमें मुश्किल लग रही है तो वो उस कोर्स को कर तो लेगा, पर उसमें वो इतना सफल नहीं हो पाएगा। उसी में गवर्नमेंट क्या कर रही है अभी, उसमें उसको थोड़ा सा सी बी एस सिस्टम के ज़रिए उसको आसान बना रही है कि ताकि जो बच्चा जो कोर्स कर रहा है वो उसको आसानी से हो जाए, कि ताकि उसका मन लगा रहे तो आगे वो अपने जो क्षेत्र है उसमें आगे बढ़ सके। ठीक है, इसमें क्या है कि ये सब मापदंड जो हैं वो ज़रूरी हैं। क्रेडिट अंक और ग्रेड अंक छात्रों को दिए जाते हैं, इनके आधार पर सी जी एस जी पी ए की गणना की जाती है। देखिए क्रेडिट अंक और ग्रेड अंक क्या है, इसमें क्या है, देखिए अगर आप मान के चलिए कि आपने जैसे पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, ठीक है, उसमें क्या है कि सेमेस्टर ग्रेड पॉइंट है। अब अगर पर सेमेस्टर की गणना करनी है कि पर सेमेस्टर में से बच्चे के या स्टूडेंट के कितने मार्क्स आए हैं, तो वो कैसे होगा, एस जी पी ए से, ठीक है, यानी कि सेमेस्टर ग्रेड पॉइंट एवरेज से। पर सेमेस्टर में कितने मार्क्स आएँगे वो पता चल गया एस जी पी ए से। और पूरी की पूरी जो कोर्स में, यानी कि जो पूरा का पूरा जब हम एम ए करते हैं तो उसमें क्या होता है कि हमारे चार सेमेस्टर होते हैं दो साल में, ठीक है, एक साल में दो सेमेस्टर, दो साल में चार सेमेस्टर। अगर हमें पर सेमेस्टर का देखना है कि हमारे कितने मार्क्स आए तो हमें एस जी पी ए पे जाना पड़ेगा। तो अगर हमें पूरा का पूरा जो है साल जो है, ठीक है, वहाँ पे जाना है तो हमें वो सी जी पी ए, ठीक है, यानी कि संची ग्रेड बिंदु औसत, इसकी गणना से हमें पूरा का पूरा जो हमारा प्रदर्शन है वो पता चलेगा। अब सी बी सी एस प्रणाली का कार्यान्वयन संस्थाओं के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। शिक्षा का छात्र केंद्रित दृष्टिकोण अध्ययन के दायरे में रुचि और प्रयोज्यता बनाता है। देखिए सी बी सी एस प्रणाली जो छात्र केंद्रित है, पहले ये स्टूडेंट यानी कि वो पहले शिक्षक केंद्रित था, अभी क्या है, अभी छात्र केंद्रित है। क्यों? क्योंकि पहले जो स्टूडेंट को वहाँ पे दिक्कत आती थी, जो कोर्स है वैसे के वैसे चुनना पड़ता था, अब उनको हेल्प मिल रही है, सहायता मिल रही है कि वो अपने कोर्स को वही कोर्स को करे, पर अब उनको जो सब्जेक्ट मुश्किल लग रहा है उसको वो छोड़ दे। ठीक है, जैसे कईयों को मैथ्स मुश्किल लगता है वो मैथ्स छोड़ सकते हैं, कुछ और रख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट है C B S C C B C S प्रणाली के लाभ। तो फ्रेंड्स आपको मैं एक बात बता दूं, इसमें क्या है, देखिए लाभ में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। देखिए अगर मान के चलिए कि आपने कहीं पे एडमिशन ले रखा है किसी कॉलेज या किसी यूनिवर्सिटी में, तो उसमें होगा क्या, अगर आपको ये लगता है कि इस कॉलेज में बढ़िया नहीं पढ़ाया जा रहा, ठीक है, तो आपको चिंता की जरूरत नहीं है, तो आप वहाँ से अपना कोर्स जो है वो किसी कॉलेज या किसी और यूनिवर्सिटी में शिफ्ट करवा सकते हो, आपका कोर्स वही चलेगा।
तो आप वहाँ से शिफ्ट करवा सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, दूसरी बात, अगर आपको लगता है कि जो आपने कोर्स रख रखा है तो आपने जो सब्जेक्ट वहाँ से चुनने हैं, ठीक है, मान के चलिए कि आपने दिल्ली यूनिवर्सिटी में या पंजाब यूनिवर्सिटी में या कहीं भी यूनिवर्सिटी में आपने कोई कोर्स सेलेक्ट किया है, पर आपने जो आपका जो मुश्किल की बजाय जो आपको आसान जो सब्जेक्ट रख रहे थे पर आपके वहाँ पे वो है नहीं, है ना। तो मान के चलिए आपने कोई कोर्स में एडमिशन लिया पर आपने जो आसान सब्जेक्ट रखने थे वहाँ पे आपको मिल नहीं रहे हैं, तो आप एडमिशन उसी कॉलेज में ले सकते हैं, पर जो सब्जेक्ट आपने चुनने थे वो किसी और कॉलेज से भी पढ़ सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि एडमिशन आप किसी और कॉलेज में लोगे, कोर्स आप किसी और कॉलेज में सेलेक्ट करोगे, पर आपके जो सुविधा के अनुसार जो सब्जेक्ट है वो आप किसी और कॉलेज से भी कर सकते हो। ठीक है, तो उससे होगा क्या, जब आप एग्ज़ाम दोगे तो उस कॉलेज में से जो आपने सब्जेक्ट को चुना होगा आपके उस वो नंबर और जिसमें आपने एडमिशन लिया वो नंबर आपके दोनों जो है वो ऐड हो जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो पहले ऐसा नहीं था, अब ये हो चुका है। अगर आपको कॉलेज कॉलेज बढ़िया नहीं लग रहा है तो आप शिफ्ट कर सकते हो। ठीक है, अगर आपको सब्जेक्ट नहीं मिल सकता तो आप सब्जेक्ट भी शिफ्ट कर सकते हो। तो आइए इसके लाभ जानते हैं क्या है। सी बी सी एस इंटरफेस उपयोगिता उपयोगकर्ता के अनुकूल उपयोग करने में आसान। देखिए जो सी बी सी एस है वो उपयोगकर्ता यानी कि जो छात्र उसके अनुकूल उपयोग करने में आसान है। छात्र के पास अंतर बहुविषयक पाठ्यक्रम भी चुनने का विकल्प है। अब छात्र के पास क्या है, अब छात्र जो बहुविषय पाठ्यक्रम भी चुन सकता है। ठीक है, इसमें जो अपनी मर्जी से जो है वो बहुविषयक जो पाठ्यक्रम है यानी कि जो कितने सारे सब्जेक्ट हैं उसमें से वो चुन सकता है। व्यक्तिगत छात्र के आईक्यू स्तर के आधार पर एक सक्षम छात्रों को पाठ्यक्रम चयन करने के लिए मार्गदर्शक करता है। अब देखिए इसमें क्या है कि जैसे छात्र जो है वो अपने आईक्यू यानी कि अपने हिसाब से जो उनको आसान सब्जेक्ट लगता लगता है वो चुन सकते हैं। अगर उनको कोई सब्जेक्ट चुनने में दिक्कत आ रही है, कोई विषय चुनने में दिक्कत आ रही है, तो उनको एक मार्गदर्शक दिया जाएगा कि ताकि वो उनका सब्जेक्ट चुनने में उनकी हेल्प कर सके। यह समूह कार्य अनुसंधान और सामुदायिक भागीदारी को बढ़ावा देता है। ये देखिए क्या है, ये समूह कार्य है, ठीक है, यानी कि जो ग्रुप है बच्चों का जो कुछ करना चाहता है उसको रिसर्च को यानी कि अनुसंधान को सामूहिक भागीदारी को ये बढ़ावा देता है। यह सीखने वाले को वॉक ऑन वॉक आउट दृष्टिकोण के माध्यम से प्रमाण अर्जित करने की संभावना देता है। अब देखिए जो स्टूडेंट कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं, स्टूडेंट कॉलेज छोड़ के जा रहे हैं, अब उनको जो सर्टिफिकेट चाहिए तो वो भी इनको मिल सकता है। पाठ्यक्रमों को पाठ्यक्रमों के चुनाव में छात्रों को अधिक लचीलापन प्रदान करता है। अब देखिए जो पाठ्यक्रम का चुनाव है उसमें छात्रों को अधिक लचीलापन, लचीलापन क्या है कि जो आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है सिलेबस में, ठीक है, जो सब्जेक्ट आपको प्रोवाइड कराया जा रहे हैं आप उसकी जगह पे कोई और सब्जेक्ट भी चुन सकते हो, ये है लचीलापन। छात्र बुनियादी या उन्नत स्तर पर पाठ्यक्रम चुन सकते हैं। अब जो छात्र हैं वो बुनियादी स्तर पर या उन्नत स्तर पर, यानी कि जो छात्र हैं जो बेसिक लेवल के यानी कि आसान सब्जेक्ट या थोड़े हाई लेवल के सब्जेक्ट भी इसमें चुन सकते हैं। शिक्षार्थी रोज गारोन्मुखी कौशल प्राप्त करते हैं। अब इसमें क्या है कि जो शिक्षार्थी हैं जो अब उनके जो आगे जाके उनकी जॉब में, उनके रोज़गार में काम आएगा, उसको कौशल भी यहाँ से प्रदान कर सकते हैं। जैसे मान के चले उनके कोई सब्जेक्ट ऐसे पढ़ा है तो अब वो जाके वो सब्जेक्ट पढ़ेंगे। जैसे वो मान लीजिए कोई टीचर बनेंगे तो उनके जाके वही काम आएगा आगे जाके, है ना। जिनका आगे जाके जिन्होंने टीचर को जो शिक्षक जो बनना है, जिनका रोज़गार बनेगा, उसमें इनके कौशल जो है काम आएगा। छात्र अपने टेंपो पर आगे बढ़ते हैं। टेंपो का क्या मतलब है कि जो छात्रों का जो स्तर होता है वो उस पर आगे बढ़ते हैं। अत्यधिक प्रेरित छात्रों को अतिरिक्त क्रेडिट हासिल करने का मौका मिलता है। देखिए जो अत्यधिक प्रेरित छात्र हैं, यानी कि जो छात्र कुछ करना चाहते हैं ज़िंदगी में, उनको अतिरिक्त क्रेडिट करने का मौका मिलेगा। संकाय में छात्र डाटा का प्रबंध करने, पाठ्यक्रम और योजना बनाने, पाठ्यक्रम प्रदान करने, पाठ्यक्रम आवंटित करने और शिक्षकों को सौंपने, स्थानांतरण करने का लचीलापन है। अब इसमें क्या है देखिए, छात्रों का प्रबंधन यानी कि जो स्टाफ है वो पहले तो छात्रों का जो डाटा है, जो उनके एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह है, जो ज़रूरी उनके डॉक्यूमेंट हैं, वो उनका वो प्रबंध करेंगे, प्रबंधन करेंगे, रख रखाव करेंगे अच्छे से। फिर उन्होंने जिस सब्जेक्ट में जिस सब्जेक्ट में उन्होंने, अब एक कॉलेज में देखिए बीए है, एमए है, बी कॉम है, कितने सारे है ना कोर्सेज है, उनका जो पाठ्यक्रम है उसके अनुसार वो योजना बनाएंगे कि कौन से छात्र ने कहाँ पे एडमिशन ली है। अब पाठ्यक्रम प्रदान करना है, इनकी कौन सा सिलेबस किसको प्रदान करना है, बीए में कौन सा, एमए में कौन सा, कौन सा कौन सा सिलेबस वहाँ पे रखना है, पाठ्यक्रम आवंटित कैसे करना है छात्रों को, ठीक है, स्थानांतरण करने का ये लचीलापन होता है। ये किसमें है, cbcs में। इस समाधान के माध्यम से शिक्षक शिक्षण योजना तैयार कर सकते हैं, उपस्थिति को चिन्हित कर सकते हैं और छात्रों के लिए असाइनमेंट तैयार कर सकते हैं। इसमें क्या है, इस समाधान यानी कि जो सी बी सी एस का जो समाधान है, इसके माध्यम से क्या है, शिक्षक जो है वो शिक्षण योजना तैयार करते हैं, यानी कि पढ़ाना कैसे है बच्चों को वो योजना तैयार की जाएगी, छात्र कितने वहाँ पे उपस्थित हैं, रोज़ की उनकी जो अटेंडेंस है वो देखी जाएगी और छात्रों के लिए क्या क्या असाइनमेंट होनी चाहिए वो भी यहाँ पे देखी जाएगी। तो नेक्स्ट है सी बी सी एस का कार्यान्वयन कैसे करें। तो चलिए इसको इम्प्लीमेंट कैसे करें, देखें ये सी बी एस कैसे लग सकता है। यह उच्च शिक्षा सीखने या प्राप्त करने के लिए एक छात्र केंद्रित दृष्टिकोण है। तो अगर आपको पेपर में क्वेश्चन आए तो आपको यही आएगा कि बताइए कि जो सी बी एस सिस्टम है वो टीचर सेंटर है या स्टूडेंट सेंट्रिक है, तो ये छात्र केंद्रित है। देखिए Choice based credit system ना केवल सीखने के अवसरों के लिए रास्ते खोलता है बल्कि सीखने के लक्ष्य और उद्देश्यों को भी प्रकट करता है। अब देखिए जो सी बी सी एस जो सिस्टम है, यानी कि जो Choice based credit system है, वो ना केवल सीखने के अवसर यानी कि छात्र को क्या सिखाया जा रहा है उनके अवसर तो प्रदान करता ही है, उनके रास्ते खोलता ही है, पर बल्कि जो उनका सीखने का लक्ष्य है, यानी कि जिसमें उन्होंने एडमिशन लिया है वो क्यों लिया, जो उनका लक्ष्य है, जो उनका उद्देश्य है उसको भी प्रकट करता है। यानी कि जो सिखाया तो जा रहा है वहाँ पे, है ना, सिखाया तो जा रहा है, उसके अवसर तो प्रदान किए जा रही हैं, साथ में जो उनका लक्ष्य है, जो उनका उद्देश्य है, उनका भी बताया जा रहा है कि वो अपने लक्ष्य में कैसे आगे बढ़ सकते हैं।
सी बी सी एस एक क्रेडिट प्रणाली का अनुसरण करता है जो छात्र को दिए जाने वाले पाठ्यक्रम घटकों से जुड़ी होती है। यानी कि जो सी बी सी एस क्या है, एक क्रेडिट प्रणाली है जो छात्रों को पाठ्यक्रम घटकों से जुड़ी होती है। यानी कि जो छात्र को जो सिलेबस है, जो पाठ्यक्रम लगा हुआ है, वो सी बी सी एस प्रणाली में बताया जाता है। उच्च शिक्षा के लिए एक क्रेडिट प्रणाली छात्र के प्रदर्शन, परिणाम, उद्यमिता, कौशल, संपर्क घंटे, नवाचार और रचनात्मकता, प्रतिभा आदि जैसे विभिन्न मापदंडों को मापती है। तो ये पहले वाला पॉइंट ही है, ये पहले मैं हम कर चुके हैं। तो नेक्स्ट है सी बी सी एस प्रणाली की विशेषताएं। अब देखिए इसकी विशेषताएं क्या हैं। यदि छात्र अपने अध्ययन की शाखा को बदलता है तो क्रेडिट हस्तांतरित किया जा सकता है। देखिए मैंने आपको जो पहले बताया था, लाभ के जो मैंने किया था ना सी बी एस ई एस का जो लाभ बताया था, उसमें मैंने पहले डिस्कस किया था कि अगर छात्रों को लगता है कि जैसे उसने कहीं पे एडमिशन ले लिया, अब छात्रों को लगता है कि मुझे इसमें यहाँ पे बढ़िया नहीं कराया जा रहा तो मैं यहाँ से चेंज करूँगा, तो वो उस कॉलेज या यूनिवर्सिटी को चेंज कर सकता है। तो जो उसने कोर्स लिया होगा तो उसको भी हस्तांतरित किया जा सकता है, यानी कि उसका कोर्स वहाँ से शिफ्ट कर दिया जाएगा। सी बी सी एस संख्यात्मक अंकन से ग्रेडिंग की ओर बढ़ने का एक कदम है। यानी कि सी बी सी एस क्या है, यहाँ पे जो अंकन, जो पहले हम संख्यात्मक अंकन करते थे ना, यानी कि जब हम जो जिस किसी ने जैसे कोई एडमिशन लिया है, जैसे आप मान के चले कि जैसे संख्यात्मक अंकन क्या है, जैसे नंबर देना, सौ में से इतने नंबर, सौ में से इतने नंबर, है ना। उसमें क्या है कि ये अंकन से ग्रेडिंग की ओर, यानी कि यहाँ पे अंक नहीं दिए जाते, यहाँ पे ग्रेडिंग दी जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, ग्रेडिंग विफल के कलंक को कम करता है, यानी कि जो ग्रेडिंग है, ग्रेडिंग सिस्टम अंकन सिस्टम से थोड़ा सा बेहतर माना गया है, क्योंकि देखिए जो आ, अंकन जो था वहाँ पे अगर बच्चों के नंबर सौ में से दो, दस, बीस, पचास, बीस आ जाए तो अंकन से होगा यार इसके इतने कम नंबर है, इतना डल है, सौ में से पंद्रह नंबर, सौ में से बीस नंबर, सौ में से चालीस नंबर, है ना। अब इसमें क्या है, अब अंकन की जगह पे यहाँ पे क्या लग गया है, यहाँ पे लग गई ग्रेडिंग, यहाँ पे ग्रेडिंग होगी, उससे इतना जो है छात्रों को या किसी को पता नहीं चलेगा। तो ये क्या है, जो छात्रों का विफल होने का जो कलंक था, ग्रेडिंग के माध्यम से उसको कम किया जा सकता है। तो नेक्स्ट है, क्रेडिट आधारित ग्रेडिंग प्रणाली को वांछनीय माना जाता है क्योंकि यह देश के भीतर और अन्य देशों में संस्थानों में छात्र गतिशीलता को सुविधाजनक बनाता है। संभावित नियोक्ता इस प्रकार न्यायिक रूप से छात्रों के प्रदर्शन का आंकलन कर सकते हैं। देखिए इसमें क्या है कि जो क्रेडिट आधारित जो ग्रेडिंग प्रणाली है वो वांछनीय माना गया है, क्यों? क्योंकि यह देश के भीतर तो है ही है, यानी कि जो देश के अंदर तो है ही है, C B C S system देश के अंदर है, पर अन्य देशों के जो संस्थान है, यानी कि जो अन्य देशों के कॉलेज है, उसमें भी ये सी बी सी एस प्रणाली जो है वो है। तो ये छात्रों को गतिशीलता, जो छात्रों की जो गतिशीलता है उसको सुविधाजनक बनाता है, यानी कि हमारे देश में तो है ही है, पर बाकी देशों में भी ये है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस प्रकार हम छात्रों का जो प्रदर्शन है उसका आकलन कर सकते हैं कि छात्र जो है सी बी एस प्रणाली के तहत या पिछली प्रणाली के तहत कैसे परफॉर्म करते कर, करते हैं, सी बी एस प्रणाली उनके लिए कितने फ़ायदेमंद रही है।
अब बात आती है कि चॉइस बेस्ड जो क्रेडिट सिस्टम है उसको संक्षेप में समझने के लिए। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आपको बता दूं कि आपको शायद ही कोई ऐसा वीडियो मिले इतना अच्छे से, तो आप इसको अच्छे से करिए, क्योंकि आपका एग्ज़ाम में एक भी नंबर छूटे ना तो इसको अच्छे से करिए। मेरी कोशिश यही रहेगी कि आपको मैं अच्छे से करवा दूँ। देखिए अब इस संक्षेप में क्या है, चयनित जो आधार है, चयनित आधार क्या है, C B C C B C S को हम क्यों चुनते हैं। देखिए ये कई पाठ्यक्रमों की पसंद है, यानी कि जिसमें आपको कई जो सब्जेक्ट जो दिए जाते हैं आपको उसमें से कोई सब्जेक्ट चुनना है, जो आपका मुश्किल सब्जेक्ट लग रहा है उसको छोड़ दो, जो आपको आसान लग रहा है उसको आप पकड़ लो। ठीक है फ्रेंड्स, तो ग्रेड्स, ग्रेड्स क्या है इसमें, O, A plus, A, B plus B, C, P, F and A B. इसमें इसके द्वारा निरूपित प्रदर्शन का सूचकांक है, यानी कि ओ से लेके ए बी तक यहाँ पे बताया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, ग्रेडिंग यहाँ से यहाँ तक होती है। तो नेक्स्ट है सेमेस्टर। देखिए शिक्षार्थी सेमेस्टर में क्या है, सेमेस्टर का मतलब है कि आपको छमाही के अंदर कितना पढ़ाया गया है। शिक्षार्थी शिक्षक व्यस्तता को सेमेस्टर वार मापा पहचाना जा सकता है। देखिए अब जैसे आप पोस्ट ग्रेजुएशन करते हो तो आपके उसमें होते हैं चार सेमेस्टर, तो जैसे पर सेमेस्टर में आपके कितने नंबर आए हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, सेमेस्टर सिस्टम क्यों लगाया गया, क्योंकि पहले सालाना जो पाठ्यक्रम था वो बच्चों के ऊपर बोझ बन जाता था। जैसे बच्चे को पूरे साल का जो मोटी मोटी किताबें पढ़नी पड़ती थी, और सेमेस्टर वाइज क्या है, बच्चों का जो भार है वो कम हो चुका है। जो उनको मोटी मोटी किताब पढ़नी पड़ती थी, अब उसके दो किताब, एक किताब की दो किताबें बना दी गई हैं कि ताकि उनके ऊपर भार ना पड़े, तो उनको आधा ही पढ़ना पड़े। ठीक है, इनकी एक साल के अंदर जो पूरा पढ़ता था वो उसको एक साल में दो बार एग्ज़ाम दे के उसको आधा आधा करके पढ़ना पड़ता है सेमेस्टर में। तो इससे क्या होगा, इससे जो शिक्षार्थी उसका जो है वो थोड़ा सा भार इसे कम हो जाएगा उसको जो, ठीक है फ्रेंड्स, सालाना में हमें पूरा पढ़ना पड़ता है, सेमेस्टर में हमें थोड़ा सा कम पढ़ना पड़ता है। क्रेडिट क्या है, प्रति सप्ताह कक्षा घंटे क्रेडिट सिस्टम में अतिरिक्त महत्व रखता है। अब देखिए क्रेडिट क्या है कि प्रति सप्ताह यानी कि हर हफ्ते कक्षा में कितने घंटे जो है वो बच्चों ने पढ़ा है, तो वो भी क्रेडिट सिस्टम अलग से दिया जाएगा। यानी कि जितने बच्चे यहाँ पे होंगे सप्ताह में जितने ज़्यादा जुड़ेंगे तो उनको जो है वो क्रेडिट सिस्टम जो है वो अतिरिक्त से मिलेगा। सहायता क्या है, देखिए classroom attendance, mid term test आदि के रूप में निरंतर और व्यापक सहायता, व्यापक है। सहायता क्या है इसमें, देखिए जो इसमें क्लासरूम अटेंडेंस है, मिड टर्म टेस्ट है आदि जो है वो लिए जाएंगे। तो यूजीसी ने दस सूत्री ग्रेडिंग प्रणाली इस प्रकार प्रस्तुत की, यानी कि यूजीसी है, क्वेश्चन आ सकता है यूजीसी ने कितने सूत्री प्रणाली दी है, दस। फ्रेंड्स कई जगह पे सात है, कई जगह पे पाँच है, कई जगह पे नौ है, कई जगह पे दस है। तो आपका मैं दस के दस बताऊंगा, अगर आपको पाँच, सात या नौ कहीं पे भी आए तो इसमें से आपका वो कवर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए ओ का मतलब है आउटस्टैंडिंग, यानी कि सबसे ऊपर क्या है ओ, जिसके मार्क जिसको ओ मिलता है ओ ग्रेड, तो समझे समझिए वो क्या है, आउटस्टैंडिंग है, वो आउटस्टैंडिंग स्टूडेंट है, यानी कि हिंदी में कहते हैं विशिष्ट। तो इसको रखा गया है दस नंबर पे।
ए प्लस का मतलब होता है एक्सेलेंट यानी कि उत्कृष्ट, इसे रखा है नौ नंबर पे, यानी कि अगर किसी को ए प्लस ग्रेड मिलता है यानी कि वो एक्सेलेंट है। अगर किसी को मिलता है ए ग्रेड तो यानी कि वो वेरी गुड है, बहुत अच्छा है, इसको रखा है आठ नंबर पे। अगर किसी को मिलता है बी प्लस यानी कि वो गुड है, यानी कि वो अच्छा है, यानी कि मिलते हैं सात नंबर पे। तो अगर यहाँ पे बी है यानी कि किसके दस छः नंबर है तो यानी कि वो है अबव एवरेज यानी कि औसत से ऊपर है। जिसको मिलता है सी यानी कि वो एवरेज है, यानी कि वो औसत है, उसे मिलते हैं पाँच। तो जो है पी यानी कि वो है पास, यानी कि वो है सफल, यानी कि वो उसको नंबर रखा है चार नंबर पे। एफ से होता है फेल यानी कि असफल, उसको मिलता है ज़ीरो। तो ए बी से होता है एबसेंट यानी कि अनुपस्थित, जो कभी आया ही नहीं क्लास में, उसको ही मिलेगा ज़ीरो। तो फ्रेंड्स ये थी ग्रेडिंग प्रणाली। तो फ्रेंड्स ये था आज का लेक्चर। तो अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। तो फ्रेंड्स आप देखिए कि हमारे जो है वो टीचिंग एप्टीट्यूड के पचास वीडियो हो जाएंगी, आपको वो इतने अच्छे से करवाया जा रहा है। आप यूट्यूब पे कोई भी चैनल देख लो, आपको वो पचास वीडियो में इतनी ज़्यादा थ्योरी वो देगा नहीं। अभी तो हमारी टीचिंग एप्टीट्यूड ख़त्म होगा तो इस हफ्ते में, इस महीने में हम सारा का सारा जो है सिलेबस ख़त्म करेंगे। नेक्स्ट जो मंथ आएगा मई का, उसमें हम जो है इसके प्रश्न उत्तर यानी कि इसमें हम यूनिट वाइज मॉक टेस्ट और साथ में इसके जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पिछले वर्षों के प्रश्न उत्तर है, वो भी करेंगे। तो आपको बिल्कुल फ्री में कोर्स कराया जा रहा है, इसलिए आप लाइक और शेयर करना मत भूलिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।